बुल्ढाना जिले के मेहकर तहसील से गुजरने वाले शेगांव पंढरपुर पालकी सड़क के घटिया निर्माण के खिलाफ सामाजिक कार्यकर्ता विजय पवार को आक्रामक हो गए। इससे पहले भूख हड़ताल भी की थी, जिसके बाद अधिकारियों ने घटिया निर्माण के खिलाफ कार्रवाई का वादा किया था, लेकिन वादा पूरा नहीं हुआ। इससे नाराज होकर पवार ने शुक्रवार की शाम को Nagpur में केंद्रीय सड़क व परिवहन मंत्री नितिन गडकरी के आवास के पास जहर पीकर खुदकुशी करने का प्रयास किया। इस घटना से कुछ देर के लिए गडकरी निवास के सामने अफरा तफरी मच गई।
उल्लेखनीय है कि विजय पवार ने आरोप लगाया था कि ठेकेदार ने निजी स्वार्थ के चलते सड़क को संकरा कर दिया है। पवार संबंधित ठेकेदार के खिलाफ सख्त कार्रवाई और नियमानुसार सड़क निर्माण की मांग को लेकर 1 सितंबर से 9 सितंबर तक भूख हड़ताल पर रहे थे। इसके बाद उन्हें ठेकेदार के खिलाफ कार्यवाही का आश्वासन देकर भूख हड़ताल छोड़ने लगाया गया था। कोई कार्यवाही नहीं होने पर पवार ने गडकरी के घर के सामने आत्मदाह की चेतावनी दी थी। सूत्रों के अनुसार इस चेतावनी के बाद गडकरी के आवास के नीचे और बाहर बिल्डिंग के ऊपर शहर पुलिस का सख्त पहरा तैनात किया गया था, लेकिन सारी सतर्कता तब बेकार हो गई जब पवार ने उनके घर के बाहर जहर गटक लिया। पुलिस ने उन्हें तुरंत उपचार के लिए मेडिकल अस्पताल में दाखिल कराया। उनकी हालत खतरे से बाहर बताई गई। इस घटना के बाद उनके साथ मौजूद एक अन्य व्यक्ति सुंदर संचेती को पुलिस ने हिरासत में ले लिया।